कहते हैं कि जब दिल में होसला हो तो इंसान कुछ भी कर सकता है। ऐसा ही कुछ यमना नगर के गाउ, खेड़वक, कृष्ण कुमार ने करने की ठानी है। वह एक भारत एक देश। भारत मिशन की तहत करने कुमारी से कश्मीर तक पैदल यातरा करने के लिए निकला है। आज लग भग तीन हजार किलोमेटर का सफर तैय करने के बाद वो अंबाला पहुंचा जहां पर उसका फूल मालाएं पहना कर स्वागत किया गया। उसने कहा कि मेरा मानना है कि भारत दुनिया में सबसे श्रेष्ट है। उन्होंने कहा कि जिस तरह से अपनी गौरवशाली प्र एक से एक लोग है जो उनको मोतोर चवाब देने के लिए बैठे हैं। 3,000 km का मेरा सफर तै हो गया है। 600 km का सफर बचा है। आशा है कि मैं इसको दस दिन में पूरा कर लोगा। और जो एक भारत, स्रेष्ट भारत जो मेरा मिशन है, इसके दाहित मैंने ये पदियात्रा शुरू की है। मेरा मानना है कि भारत दुनिया में सबसे शरुस्रेश्ट है भारत अपनी गोरोशाली प्रमप्राओं और वैभोशाली इतिहाश को लेकर के जिस तरह आगे बढ़ रहा है जो पडोसी मुल्क हैं और कुछ विदेशी ताक्ते हैं उनको ये रास नहीं आ रहा है ऐसे लोग भा देने के लिए तयार है मैं ये भी कहना चाहूंगा कि आज अभी जो मेरी ये पदियात्रा है ये श्री नगर के लाल चोग तक है यदि हमारे परदान मंतरी जी बोलते हैं तो ये हम लहोर में जंडा फैला कर आएंगे यहां पर कुछ पुलिस के जवान है वो और जो रास्त इस से पहले भी पिछले साल मैंने तीन रिकॉड बनाए थे एक दिन में 24 घंटे में 140 किलोमेटर पैदल चलने का रिकॉड है कंटेन्यू दूसरा रिकॉड है दस दिन में 600 किलोमेटर चलने का और तीसरा रिकॉड है शोला दिन में एक हज़ार, चरानवे किलोमेटर चलने का भारत के जो अमरित मोचसव है, उसके तहब मैंने ये तीनों पधियात्राइं की थी, और अब ये भी जो मेरी जो पधियात्राइब ये भी भारत के अमरित मोचसव जो हम मना रहे हैं उसी के तहती मैं अपनी पधियात्रा कर रहा हूँ एक मीडिया कर्मी हूँ लंबे समय से मीडिया में हूँ लगबग 15-17 साल का मेरा कैरियर है मीडिया का लेकिन इससे पहले मैं एक स्पोर्ट्स परसन भी रहा हूँ मैंने कहीं मैराथन लेसिज में भाग ल ले तो वो उसको जरूर पूरा करें क्योंकि समय बहुत बलवाना और कभी कभी जब समय मिलता है देखिए जब मिशन बड़ा होता है तो परसानिया आती है लेकिन ऐसी कोई बड़ी परसानी मेरे साथ नहीं आई जिसको याद रखा जाए कि यह परसानी बहुत बड़ी है दिकते आती है लगबग 10 स्टेट पार करके यह विसाएद 10 स्टेट पार करके मैं यह आपर पहुँच हूँ यह पूरा खर्चा मैं खुद बहन कर रहा हूँ मैंने किसी एंजियो या किसी सासन से फिलहाल इसमें मदद नहीं ली गए ऐसी ही खबरों के लिए आप देखते रहें अमबाला ब्रेकिंग न्यूज हमें यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें फेस्बुक पर हमारा पेज फॉलू करें और अपने मुबाइल के प्ले स्टोर से हमारी एप अमबाला ब्रेकिंग न्यूज जाउनलोड करें